भाई लोग, आपको पता है क्या Technology मार्केट में एक नया पोपट आयला है।
एक मिनट रुकिए एंथनी भाई। बेसिकली एंथनी भाई कहना चाहते हैं कि ChatGPT नाम का एक नया फीचर Technology की दुनिया में आया है और इस फीचर को एंथनी भाई मैं समझाता हूँ ऑडियंस को।
अरे सतीश भाऊ, कभी अपन को भी तो मौका दो ऑडियंस को समझाने का, अपन भी अपनी तरीके से समझाएगा।
एंथनी भाई आप समझाओगे तो लोग कुछ ज़्यादा ही समझ जाएंगे, आपकी पोपट वाली भाषा में आप रहने दो, मैं समझाता हूँ इसे डिटेल में।
ठीक है सतीश भाऊ, जैसा तुम बोलता है अपन इधर से कट लेता है।
जी हाँ दोस्तों, Technology की दुनिया में ChatGPT नाम का एक नया फीचर आया है जिसका नाम आपने सुना ही होगा, नहीं सुना है तो कोई बात नहीं, मैं इस वीडियो में ChatGPT के बारे में डिटेल में आपको बताने वाला हूँ कि भाई ये आपके कैसे काम आ सकता है। ChatGPT को आप क्या-क्या पूछ सकते हैं, जैसे आपका कंप्यूटर बंद है तो वो किस कारण से बंद है, ChatGPT इसका आंसर आपको करेगा। आपको नया लैपटॉप लेना है तो उस लैपटॉप में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए ये भी आप ChatGPT को पूछ सकते हैं। आप अपना कंप्यूटर को आधे घंटे के बाद शटडाउन करना चाहते हैं कोड की मदद से, तो कौन सा कोड आपको लिखना चाहिए ये भी ChatGPT आपको बताएगा। साथ ही में अगर आप वेब डिजाइनिंग सीख रहे हो और आपको साइन इन पेज का कोड लिख के चाहिए तो ChatGPT आपको लिख के देगा। आपको कोई लेटर लिखना है, जैसे आपको एनओसी लेटर चाहिए, नो ऑब्जेक्शन लेटर, तो भी आप ChatGPT की मदद से लिखवा सकते हैं। आप रिजाइन लेटर लिखवा सकते हैं, आप ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे कर सकते हैं ChatGPT की मदद से। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैं सतीश कंप्लीट Technology चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. ChatGPT, यहाँ पे जीपीटी का फुल फॉर्म होता है जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्म। बेसिकली एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट चैटबॉट है जिसे लॉन्च किया OpenAI ने नवंबर 2022 में। और इसे जैसे हम चैटिंग करते हैं ना वैसे आप सवाल पूछ सकते हैं और ये आपको जवाब देगा अलग-अलग लैंग्वेज में। आप इंग्लिश में पूछ सकते हैं, आप हिंदी में पूछ सकते हैं, जैसे आप पूछोगे वैसे वो आपको जवाब देते जाएगा और आपका काम यहाँ पे आसान होता है। ये प्रीव्यू फीचर्स के लिए यहाँ पे फ्री रखा गया है, तो यहाँ पे आप इसे इस्तेमाल कीजिए, अपने काम कीजिए। कैसे काम करेगा ये आइए स्क्रीन पे देखते हैं, मैं दिखाता हूँ। तो ChatGPT ये ऑप्शन एक्सेस करने के लिए आपको जाना पड़ेगा openai डॉट कॉम इस वेबसाइट के ऊपर। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी वैसे भी, या फिर आप गूगल पे OpenAI सर्च करोगे तो भी ये वेबसाइट आपको मिल जाएगी। इस वेबसाइट के ऊपर आने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। नीचे स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ChatGPT. जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह से ये पेज ओपन होगा जिसमें ट्राई ChatGPT इस बटन पे आपको क्लिक करना है। इस बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन रहेंगे, लॉगिन और साइन अप। बेसिकली अगर आप पहली बार इस वेबसाइट पे आ रहे हो तो आपको आपको साइन अप करना पड़ेगा, और अगर आपने पहले ही साइन अप किया तो लॉगिन कर सकते हो। तो मैं साइन अप करके यहाँ पे ईमेल आईडी डालूंगा, उसके बाद पासवर्ड चूज करूंगा। बेसिकली ये मैं प्रोसीजर फास्ट कर रहा हूँ और कंटिन्यू कर दूंगा। ईमेल आईडी पासवर्ड कंटिन्यू करने के बाद ईमेल आईडी आपको वेरीफाई करना पड़ेगा, क्योंकि आपके इनबॉक्स में एक मेल आया होगा, उसमें जाकर आपको उसे ओपन करके वेरीफाई करना पड़ेगा। उसके बाद जब आप उसे वेरीफाई करोगे तो आपको यहाँ पे नाम और सरनेम एंटर करने के लिए आएगा। नाम और सरनेम एंटर करने के बाद आपको फिर से मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना होगा और वो भी वेरीफाई करना पड़ेगा, यानी कि मोबाइल पे भी ओटीपी आएगा और उसे भी आप यहाँ पे वेरीफाई कर लो। वेरीफाई करने के बाद आपके सामने न्यू चैट करके इस तरह से chat GPT ओपन हो जाएगा। अगर आपने पहले से इसे सर्च किया है कुछ, तो देखिए यहाँ पे मैंने कुछ सर्च किया है तो लेफ्ट साइड में पहले सर्च किए हुए रिजल्ट भी आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा किस तरह से हम यहाँ पे सर्च करके अपने प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सकते हैं। यहाँ पे जो बॉक्स नीचे आपको दिखाई दे रहा है सर्च, यानी कि यहाँ पे चैटिंग की तरह हम अपना क्वेश्चन टाइप करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पहला क्वेश्चन टाइप कर लिया है, मैं बेसिक कामों के लिए लैपटॉप खरीदना चाहता हूँ तो मैं कौन सा लैपटॉप लूँ। बेसिकली मैंने बोला ना कि चैटिंग की तरह आप यहाँ पे टाइप करो, देखते हैं ये chat GPT आपको क्या बताया है। आपको बेसिक यूज के लिए एक बजट फ्रेंडली लैपटॉप लेना चाहिए जिसमें आपको बेसिक टास्क जैसे typing, internet browsing, video playback, ये यहाँ पे आपको रिजल्ट बता रहा है। बेसिकली आपने जो सवाल पूछा उससे रिलेटेड यहाँ पे वो रिजल्ट बता रहा है। अब आपने बस इतना बोला कि कौन सा लैपटॉप चाहिए। अगर आपने यहाँ पे पूछा होता कि क्या-क्या चीज़ें उस लैपटॉप में होनी चाहिए, कौन से कॉन्फ़िगरेशन का होना चाहिए, तो वो डिटेल में आपको बताएगा कि भाई क्या हार्ड डिस्क होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताएगा। तो जैसे आप सवाल पूछोगे उसका जवाब आपको वैसे ही मिलेगा यहाँ पे दोस्तों। जैसे मैंने यहाँ पे सवाल पूछा है बेसिक कामों के लिए जो लैपटॉप होना चाहिए उसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होना चाहिए, और मैंने अब बोला है इसे चलो इसका रिजल्ट दो, तो उसने अभी देखिए प्रोसेसर क्या होना चाहिए वो बता रहा है, यहाँ पे आपको रैम बता रहा है, बेसिक कामों के लिए हार्ड डिस्क कौन सी होना चाहिए, सारी चीज़ें यहाँ पे वो डिटेल में बताता है, राइट। तो यहाँ पे आपने बस सवाल पूछा और उसका जवाब यहाँ पे आपको मिल रहा है दोस्तों। इंटरेस्टिंग है ना। अब मैं इससे ट्रबल शूटिंग से रिलेटेड एक सवाल पूछता हूँ। जैसे मेरे सीपीयू में से बीप साउंड आ रहा है, ये मैंने यहाँ पे टाइप किया और एंटर किया, तो यहाँ पे देखते हैं ये क्या बता रहा है इसके लिए। तो भाई बीप साउंड सीपीयू में आना एक कॉमन प्रॉब्लम है जिसका रीज़न होता है देखिए रैम इशू। अगर रैम प्रॉपरली सीटेड या इंस्टॉल नहीं है तो आपको बीप साउंड सुनाई देगी। और बहुत सारी चीज़ें उसने और भी बताई कि क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं बीप साउंड आने के। इंटरेस्टिंग है ना। तो यहाँ पे बस अपना सवाल टाइप करो, ट्रबल शूटिंग से रिलेटेड हो सकता है, आपको कोई नई चीज़ खरीदनी उससे रिलेटेड हो सकता है, तो उसके जवाब यहाँ पे मिल रहे हैं। बेसिकली ये जो यहाँ पे, अ, रिजल्ट आ रहा है ये बैकएंड में गूगल पे जाकर अलग-अलग सर्चेस करता है। मतलब इनके जो सीईओ है उन्होंने कहा है कि भाई ये बैकएंड में जाकर लगभग 100 से भी ज़्यादा सर्चेस करता है, अलग-अलग पेजेस पे जाकर सर्च करता है और उससे जो इंफॉर्मेशन आपके क्वेश्चन से रिलेटेड मिलती है वो इंफॉर्मेशन यहाँ पे एग्जैक्टली आपको लाके देता है और प्रॉपर अरेंज करके देता है यहाँ पे। अब ये तो मैंने कोई ट्रबल शूटिंग या इंफॉर्मेशन रिलेटेड क्वेश्चन सर्च किया। अब मुझे, मैं चाहता हूँ कि भाई एक एनओसी लेटर लिखना है, तो मैं यहाँ पे प्रॉपरली क्वेश्चन टाइप करूँगा। Write NOC letter for my tenant, मेरे टेनेंट के लिए मुझे एनओसी लेटर लिखना है। For passport office, my tenant name is, tenant का नाम भी मैंने दिया और मेरा नाम भी दे दिया इस तरह से, राइट। तो अब देखते हैं ये काम कैसे करता है। चलिए मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ और लेट्स सी दैट ये लेटर टाइप कर रहा है क्या। मुझे एक नो ऑब्जेक्शन लेटर टाइप करके चाहिए, प्रॉपरली मेरा नाम भी आना चाहिए, टेनेंट का नाम भी आना चाहिए मेरे। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है I Satish Dhawale and writing this letter no objection certificate to my tenant Raj Sharma, उसका भी नाम आ रहा है और प्रॉपर एकदम प्रॉपर फॉर्मेट में I have no objection to issuance of passport टू मिस्टर शर्मा, सब कुछ यहाँ पे डिटेल में लिख के आ रहा है। क्या बात है, योर सिंसियरली, योर सिग्नेचर और मेरा नाम भी आ रहा है। क्या बात है, दो मिनट के अंदर यहाँ पे लेटर टाइप करके हो गया। अगर आप रिजाइन लेटर टाइप करना चाहते हो तो बस लिखो I want to write my resign letter और आपका नाम लिखो। डायरेक्टली यहाँ पे वो लेटर रेडीमेड टाइप होके आएगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, आपका काम आसान बना रहा है। बेसिकली आपका काम बहुत आसान करता है। जैसे आपको कोई ऐसे लिखना है तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, मुझे एयर पोल्यूशन के बारे में ऐसे लिखना है तो आप यहाँ पे टाइप करो, वो ऐसे लिख के आपको मिल जाएगा। या फिर मुझे कोई टास्क अपने कंप्यूटर में करना है, जैसे मुझे कंप्यूटर आधा घंटे के बाद ऑटोमेटिक शटडाउन होना चाहिए मेरा कंप्यूटर, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कमांड दूंगा मुझे मेरा कंप्यूटर आधे घंटे के बाद अपने आप शटडाउन करवाना है, कोई कोड बताओ, राइट। कोई कोड ऐसा रहना चाहिए कि बेसिकली अभी मुझे कंप्यूटर चालू रखना है आधे घंटे के लिए, जैसे आधे घंटे में मैंने कोई डाउनलोडिंग रखा है तो आधे घंटे के बाद वो डाउनलोडिंग फिनिश होगा, लेकिन मैं उस टाइम पे कंप्यूटर पे प्रेजेंट नहीं हूँ तो ऑटोमेटिक शटडाउन होना चाहिए। तो उसके लिए कोई कोड बताओ, मैंने एंटर किया। वैसे इसका कोड मैंने ऑलरेडी बताया है कंप्यूटर ट्रिक्स के अंदर, जो कि जिसका वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको। फिलहाल यहाँ पे रिजल्ट आपको मिल रहा है और यहाँ पे पूरी के पूरे स्टेप्स उसने डिटेल में बताया, लेकिन मैं यहाँ पे डॉस कमांड वाला कोड चाहता हूँ, तो यहाँ पे वो डॉस कमांड का कोड नहीं आया, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि भाई डॉस कमांड का कोड बताओ, डॉस कमांड। तो वही क्वेश्चन में मैंने लिखा है डॉस कमांड कोड चाहिए मुझे। तो यहाँ पे देखते हैं डॉस कमांड का कोड वो देता है कि नहीं देता है कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर। ओहो, यहाँ पे आप देख सकते हैं उसने बोला कि भाई कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर आपको shutdown space minus S minus T space one eight zero zero ये टाइप करना है। आधे घंटे के बाद आपका कंप्यूटर ऑटोमेटिक शटडाउन होगा। रन कमांड के अंदर या कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर आप ये टाइप कर सकते हैं। इंटरेस्टिंग है ना। ऐसे यहाँ पे इजीली आपको स्टडी से रिलेटेड कोड भी मिल जाएंगे दोस्तों। अब आपको कुछ चीज़ सीखनी, जैसे आपको डॉस कमांड के कोड ही सीखने हैं, तो आप यहाँ पे टाइप करो मुझे डॉस कमांड्स के कोड सीखने हैं, तो यहाँ पे वो खुद बताएगा कि भाई कौन कौन से डॉस के कमांड के बेसिक कोड्स रहते हैं, यहाँ पे टाइप करके आपको देगा। देखिए, और डॉस कमांड के कोड कैसे टाइप करने उसका स्क्रीनशॉट के साथ आपको यहाँ पे ये पढ़ा रहा है। क्या बात है, एक एक स्क्रीनशॉट आ रहा है, कमांड कैसे लिखनी रहती है, फाइल मूव के लिए, फाइल कॉपी के लिए, फाइल डिलीट के लिए, डायरेक्टरी क्रिएट के लिए, सब कुछ यहाँ पे आते जा रहा है। यहाँ पे बहुत सारे कमांड्स और आएंगे। फिलहाल मैं इसको स्टॉप जनरेटिंग कर देता हूँ और अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो मेरा अगला सवाल है, मुझे वेबसाइट में साइन इन पेज डिज़ाइन करना है वेबसाइट के लिए बेसिकली, और उसमें मुझे H T M L C S S का कोड चाहिए। तो मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे, लेट्स सी दैट ये एच टी एम एल और सी एस एस दोनों का कोड देता है क्या। एच टी एम एल का तो चाहिए चाहिए, साथ में सी एस एस का भी चाहिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एच टी एम एल का कोड प्रॉपरली टाइप कर रहा है, फटाफट फटाफट यहाँ पे टाइप करके दे रहा है कि भाई इस तरह से कोड होना चाहिए एच टी एम एल के अंदर। आपको अगर साइन इन पेज तैयार करना है तो भाई सबमिट पेज कैसा रहना चाहिए, सब कुछ यहाँ पे दे रहा है। और सी एस एस के लिए भी कोड यहाँ पे लिख के देगा। अभी देखिए सी एस एस का भी अलग सा कोड यहाँ पे ये आपको वहाँ पे इनबिल्ड करना पड़ेगा, राइट। और बेसिकली एच टी एम एल के ऊपर ऑलरेडी मैंने कोर्स डिजाइन किया है, तो आप इंटरेस्टेड तो डिस्क्रिप्शन में मेरे कोर्स की डिटेल चेक कर सकते हैं। और ये जो डॉस कमांड से या कंप्यूटर हार्डवेयर के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर के ऊपर भी मैंने कोर्स डिजाइन किया है। तो आपको लगता है कि मेरी टीचिंग स्टाइल आपको समझ में आ रही है तो जरूर चेकआउट करो। डिस्क्रिप्शन में मेरे कोर्सेज है जहाँ पे बहुत ही कम फीस में घर बैठे बैठे आई एस ओ सर्टिफिकेट के साथ आप कोर्सेज सीख सकते हैं। फिलहाल हम chat GPT के बारे में जान रहे हैं, वो देखते हैं। बाद में डिस्क्रिप्शन में जाकर मेरे कोर्सेज की वेबसाइट की एप्लीकेशन की लिंक चेक कर लेना।
फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं भाई ये सी एस एस कोड भी लिख के दे रहा है। तो ये जो कोड है इसको आप कॉपी करके डायरेक्टली नोटपैड या फिर आपके पास जो भी कोड एडिटर है उसमें टाइप करके ये पेज का आउटपुट देख सकते हैं। तो इंटरेस्टिंग सवालों के जवाब हमें मिले, ऐसे ढेर सारे सवालों के जवाब यहाँ पे ChatGPT देगा। साथ ही में यहाँ पे आप कोई टास्क भी करवा सकते हैं ChatGPT की मदद से। जैसे आपको कोई ब्लॉग लिखना है कोई सब्जेक्ट के बारे में, तो आप यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकते हैं। जैसे मुझे ChatGPT के बारे में ही ब्लॉग लिखना है, तो यहाँ पे मैंने लिखा मुझे ChatGPT का ब्लॉग चाहिए, तो यहाँ पे देखो ChatGPT से रिलेटेड ब्लॉग यहाँ पे लिख के आ रहा है। क्या बात है। और यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि भाई ये जो रोबोट है बेसिकली ChatGPT का, यहाँ पे ये पूरा का पूरा ब्लॉग खुद से टाइप कर रहा है, ये गूगल से as it is copy paste यहाँ पे नहीं लेके आ रहा है, राइट। याद रखिए ये आप रीजनरेट रिस्पॉन्स पे क्लिक करके ये ब्लॉग को चेंज भी कर सकते हैं, या फिर आप इसी ब्लॉग को हिंदी में चाहते हैं तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं ऊपर का ब्लॉग हिंदी में टाइप करके दो। जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर का जो ब्लॉग है वही हिंदी में यहाँ पे ट्रांसफर हो रहा है पूरा का पूरा एज इट इज़, राइट. तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है दोस्तों। आप यहाँ पे ब्लॉग लिख सकते हैं, आप यूट्यूब वीडियो के लिए डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, टैग्स यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं, ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाना कि भाई इस ChatGPT की मदद से हम क्या-क्या कर सकते हैं। अब आपका दिमाग यूज़ करने की बारी है। जी हाँ दोस्तों, मैंने तो आपको आइडिया दिया कि भाई ChatGPT की मदद से हम क्या कर सकते हैं। आइडिया अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ऐसे वीडियोज़ के लिए। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.